ओके गाइस, सो कैसे हैं आप सब? सो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं, अगर दोस्तों आप अपना android phone यूज कर रहे हो, android phone के अंदर दोस्तों आप चाहते हो कि भाई हम हम आईफोन के इमेजेस यानी कि आईफोन का कीबोर्ड अपने android phone के अंदर लाना चाहते हैं, कोई आपको एप्लीकेशन यूज नहीं करनी, कोई आपको वेबसाइट के ऊपर नहीं जाना, किसी कुछ को मतलब किसी को भी कुछ नहीं कहना भैया, आपने सिर्फ आपने अपने स्मार्टफोन के ऊपर ही करना है। आपके पास किसी भी कंपनी का स्मार्टफोन हो, चाहे वो वीवो का हो, ओप्पो हो, सैमसंग हो, रेडमी हो, किसी भी स्मार्टफोन से तल्लक रख रहे हो, तो मैं कहूंगा कि इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लीजिएगा। हर कंपनी हर स्मार्टफोन के ऊपर आपको ये ऑप्शन देती है कि आप अपनी एमोजीज को चेंज कर सकते हैं और ये स्मार्टफोन हर स्मार्टफोन के अंदर ऑप्शन होता है। दो ऐसे तरीके होंगे जिससे आप ढूंढ पाएंगे वो ऑप्शन, यानी कि सेटिंग के अंदर वो चीज भी होती है, आपके स्मार्टफोन के ऊपर जो एप्लीकेशंस होती हैं बहुत सारी उसके अंदर भी होती है, और तीसरा तरीका भी होगा जो मैं आपको वीडियो के आगे बताने वाला हूं। इन तीन तरीकों की वजह से हर वो स्मार्टफोन के ऊपर आप ये ऑप्शन ढूंढ सकते हैं और आप इजीली अपने स्मार्टफोन के ऊपर यानी android phone के ऊपर आईफोन के इमेजेस को ऐड कर सकते हो, चेंज कर सकते हो। तो कैसे करना है तो इस वीडियो को लाइक करके जाना है। तो चलिए वीडियो करते हैं जल्दी से स्टार्ट। ओके गाइस, यहाँ पर आ चुकी है मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर दोस्तों। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको दिख, दिखा देता हूँ यहाँ पर कि मेरे पास कौन सी यहाँ पर एमोजीज हैं। उसके बाद दोस्तों मैं आपको चेंज करके दिखाऊंगा। तो ये सारा प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा, बस वीडियो का एंड तक देखना है। जितना भी कोई भी आपके पास स्मार्टफोन है, Xiaomi है, Redmi हो, Oppo हो, Vivo हो, किसी भी कंपनी से आपका स्मार्टफोन का तल्लक है ना, यानी कि किसी भी ब्रांड का आपके पास स्मार्टफोन है, आप कर सकते हो यार। अभी देखना यहाँ पर मेरी एमोजीज के कलर्स देखो और साथ में डिज़ाइनिंग देखो और इनकी बनावट देखो, गौर से देख लो, भूल ना जाना क्योंकि इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लो। उसके बाद मैं आपको आगे जाके जब चेंज करूंगा आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से दोस्तों आप चेंज कर सकते हैं और बड़े प्रोफेशनल तरीके से बताऊंगा। तीन तरीके बताऊंगा, सेम बिल्कुल होंगे लेकिन तीन तरीके वो होंगे जहां पर आपको वो ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको सेम तरीका एक ही होगा लेकिन ये ऑप्शन, ये सेटिंग, ये एप्लीकेशन कहाँ पर वो मौजूद है जहाँ पर हमें मिलेगी, तो उस तरीके से मैं आपको बताने वाला हूँ। अच्छा, अब आपने एमोजीज तो मेरी देख ली है किस तरह की है, तो गौर से देख लीजिएगा, ठीक हो गया। अच्छा, अब हम करते हैं बैक। बैक करने के बाद दोस्तों सबसे बड़ा सवाल दोस्तों, एक तो रेडमी फ़ोन और साथ में एक वीवो फ़ोन, उनके अंदर एक एप्लीकेशन होती है। अब जिस तरह के दोस्तों मेरे पास एक वीवो स्मार्टफोन है और इसके अंदर दोस्तों मेरे पास एक एप्लीकेशन है थीम की। अभी आप देखिएगा यहाँ पर ये एप्लीकेशन देख रहे हो, ये एप्लीकेशन है। अगर मैं इसको ओपन करता हूँ, ये फ़ोन की एप्लीकेशन है, ठीक हो गया। इसके अंदर दोस्तों आप बिल्कुल इसको ओपन कीजिएगा और मैं इधर अपने स्मार्टफोन के अंदर भी ओपन करूंगा, ठीक हो गया। अच्छा, इस तरीके से दोस्तों कुछ स्मार्टफोन्स के ऊपर एप्लीकेशन होती है और आपने अपने फ़ोन के अंदर गौर से देखना है कि आपके फ़ोन के अंदर थीम की एप्लीकेशन है या नहीं है। अगर है उसको ओपन कर लेना। अगर नहीं है तो मैं दूसरा तरीका बताता हूँ। अच्छा, अब हमें करना क्या है, अपने फ़ोन की सेटिंग के अंदर आना है। सेटिंग के अंदर आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपने थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। याद रखिएगा अगर आपके फ़ोन के अंदर सर्च का ऑप्शन है तो आपने जस्ट इसको यहाँ पर थीम को सर्च कर लेना है। सिर्फ थीम लिखोगे पहले नंबर पे आपको देखने को मिल जाएगा, अगर होगा तो। ठीक हो गया। अब कैंसिल करते हैं, हम नीचे आते हैं। नीचे आने के बाद वॉलपेपर के नीचे मुझे थीम्स का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो यहां से दोस्तों आपने सेलेक्ट करना है थीम को। जब आप सेलेक्ट करोगे आपके पास ये पेज आ जाएगा। अब हमें करना क्या दोस्तों, अब यहाँ पर हमें फॉन्ट वाले ऑप्शन के ऊपर आना है। अगर आप पहले जैसी इमोजीज अपनी रखाना चाहते हैं तो माई फॉन्ट का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर मान लीजिए मैं कोई भी इमोजी सेलेक्ट कर लेता हूँ, कीबोर्ड सेलेक्ट कर लेता हूँ या फॉन्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो यहाँ पर रोबोटो पे जब आप क्लिक करोगे तो आपका पहला जो स्मार्टफोन का फॉन्ट होगा वो ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा। याद रखिएगा जब आप दोबारा से कोई और फॉन्ट सेलेक्ट करते हैं तो रोबोटो पे जब आप अपना ओरिजिनल फ़ोन सेलेक्ट करते हैं यानी फ़ॉन्ट सेलेक्ट करते हैं तो आपका फ़ोन एक बार रीस्टार्ट होगा, जिससे आपका ना डाटा डिलीट होगा ना कोई भी फ़ोन के ऊपर जो है वो मसला या प्रॉब्लम नहीं पड़ती है। अच्छा, मैं बात कर लेता हूँ। अब सबसे पहले फ़ॉन्ट वाले नीचे से आपने आ जाना है, ठीक हो गया। उसके बाद मैंने तीसरा तरीका आपको नहीं बताया तो वो बता देता हूँ। आपने स्क्रीन के ऊपर टैप करके रखना है, ठीक हो गया। यहाँ पर ये ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर दो। जब आप इसके ऊपर क्लिक करोगे सिंपल ये ऑप्शन यानी कि ये थीम की एप्लीकेशन यहाँ से भी डायरेक्टली ओपन हो जाएगी। अब हमें फॉन्ट वाले ऑप्शन के ऊपर आ जाना है। यहाँ से हमने सर्च करना है ios emoji, ठीक हो गया। आपने सर्च कर देना है। जब आप सर्च कर दोगे, याद रखिएगा यहाँ पर जिस यहाँ पर फॉन्ट के ऑप्शन के ऊपर अगर आपको एमोजी देखने को मिलेगी, आपने एमोजी जहाँ पर लिखा हो उसी को सिलेक्ट करना है, ठीक हो गया। यहाँ से मुझे ये पहले पे देखने को मिल रही है तो मैं पहला ही सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब मुझे यहाँ पर सिर्फ अप्लाई का ऑप्शन देखने को मिला, लेकिन यहाँ पर आपको ये नहीं देखने को मिलेगा अगर आप फास्ट टाइम इसको ओपन कर रहे हो, क्योंकि मैं इसे अप्लाई कर चुका हूँ, देख चुका हूँ, ट्राई कर चुका हूँ। उसके बाद मैं आपको ये वीडियो बना के दिखा रहा हूँ ताकि आपके साथ कोई भी ऐसी चीज़ ना हो, प्रॉब्लम ना हो जिससे आपको मसला है या मैं जो है वो फेक वीडियो बना दूं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पहले भी मैं वीडियो इसके ऊपर बना चुका हूँ, काफ़ी लोगों का अच्छा रिस्पॉन्स आया, इसीलिए मैंने बनानी चाहिए। यहाँ पर आपने क्लिक कर देना, फिर डाउनलोड होगा, फिर अप्लाई होगा। अप्लाई पर मैं अब क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद डायरेक्टली मैं चलता हूं अब इस पेज के ऊपर जहां पर हमने अपनी एमोजीज देखी थी। अब यहां पर मैं आ जाता हूं। आने के बाद मैं प्रेस करता हूं एमोजीज के ऊपर। अभी आप देख सकते हैं दोस्तों हमारी एमोजीज चेंज हो चुकी है। याद रखिएगा ये चेंज हो चुकी है, गौर से देख लीजिएगा।
जो हमें यहाँ पर दिल देखने को मिल रहा है ना, दिल यहाँ पर उनका जो चेंज है वो देखो। अगर आप और भी अप्लाई करके देखना चाहते हो तो वो भी देखो। यहाँ पर मान लीजिए मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, एंड्रॉयड 12 एमोजीज देखने को मिल जाएंगी, ठीक हो गया। यहाँ से आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक हो गया। iOS यहाँ पर आपको बहुत सारे देखने को मिलती है। ये रही, यहाँ पर हम कोई भी यहाँ पर हम सेलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए यहाँ पर मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ और उसके बाद दोस्तों मैं इसको भी अप्लाई कर देता हूँ। अभी देखिएगा कि वेटिंग हो रहा है, पूरा थोड़ा सा जब वेट करना होगा, ठीक हो गया। उसके बाद हमारे पास ये डाउनलोड हो जाएगा। अब हमें अप्लाई कर देना है। अप्लाई करने के बाद दोस्तों हम आते हैं अब बैक। अब मैंने जो चेंज की थी वो देख लीजिएगा। अब यहाँ पर मैं चेंज करूँगा, ये देख लीजिएगा। अब देखिएगा यहाँ पर तो चेंजिंग पहले जैसी हो चुकी है। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपना सारे इन जहाँ पर एमोजीज देखने को मिले उनको आप अप्लाई कर करके देखो। उसके बाद दोस्तों जो भी आपके फ़ोन के ऊपर अप्लाई हो जाए तो वो आपके लिए बेस्ट होगा। इस तरीके से दोस्तों यही तरीका जिससे दोस्तों आप आईफोन के एमोजीज को android phone के अंदर इस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। हाँ, वीडियो अच्छी लगी है लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।